तो इसका काम होता है, ये क्या करता है, कनेक्ट करता है या फिर डिस्कनेक्ट करता है सप्लाई को यूजिंग centrifugal फोर्स, ठीक है, ऑफ द रोटेटिंग शाफ्ट। यानी कि जिस भी सिस्टम में लगा होता है तो वो सिस्टम, पहली कंडीशन है कि वो सिस्टम क्या होना चाहिए, मूवेबल होना चाहिए, यानी कि जब सिस्टम रोटेट करेगा तब ये स्विच ऑपरेट करेगा। तो एक कंडीशन तो ये हो गई कि सिस्टम क्या होना चाहिए, मूवेबल सिस्टम आपका होना चाहिए, मूवेबल, ठीक है। तो जब ये किसी भी सिस्टम में जब ये लगा होता है तो इसका काम क्या होता है, ये सर्किट जैसे एक नॉर्मल स्विच होता है, स्विच का काम क्या होता है कि सप्लाई को कनेक्ट करना या फिर डिस्कनेक्ट करना, ठीक है। तो सेम काम इसका भी होता है, बस अंतर ये होता है कि यहाँ पे जो स्विच को ऑन और ऑफ की जो कंडीशन होती है, यानी स्विच को ऑन होना या स्विच को ऑफ होना, ये कौन कंट्रोल करता है, ये कंट्रोल करता है centrifugal फोर्स। तो centrifugal फोर्स की मदद से जो है ये जो सर्किट, जो स्विच है, ये ऑन एंड ऑफ होता है, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट बात, ये जो ऑन एंड ऑफ यानी centrifugal जो फोर्स आती है कहाँ से आती है, ये आती है रोटेटिंग शाफ्ट से। इसीलिए centrifugal switch हर उस जगह पे यूज आप कर सकते हो जहां पे कहीं रोटेशन हो रहा है, जहां मूवमेंट है, क्योंकि देखो जब कोई चीज मूव करेगी तभी वहां पे centrifugal फोर्स आएगी। फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा, यानी कि अगर मैं किसी स्टोन को एक धागे में बांध के ऐसे गोल गोल घुमाता हूं तो इस स्टोन यानी कि ये जो स्ट्रिंग होती है जहां से मैंने इसे पकड़ा हुआ है, इसके ऊपर जो फोर्स लगती है वो होती है सेंट्रीपिटल फोर्स, जो इसको इन्वर्ट खींचती है, यानी कि जो हमें महसूस होती है हमारे हाथ, हमारी उंगली पे जहां से हमने स्ट्रिंग को पकड़ा हुआ है, वो सेंट्रीपिटल फोर्स होती है। और जो इस स्टोन पे लगेगी, यानी कि अगर मान लेते हैं मैं इस धागे को काट दूं तो स्टोन क्या होगा, इधर चलता चला जाएगा। तो एक फोर्स इस स्टोन पे लग रही होती है बाहर की तरफ, इस तरीके से बाहर की तरफ एक फोर्स लग रही होती है, और ये जो फोर्स होती है ये होती है centrifugal फोर्स। ये जो फोर्सेज होती है यानी कि सेंट्रीपिटल और centrifugal, ये एक दूसरे के एक्शन रिएक्शन टाइप फोर्सेज होती हैं। सेंट्रीपिटल लगती है स्ट्रिंग पे जिससे हमने धागे को बांध रखा है, और centrifugal लगती है उस ऑब्जेक्ट पे जो कि रोटेट हो रहा है, ठीक है। तो ये एक, एक तरीके से स्यूडो फोर्स कही जाती है, यानी कि एक्चुअल में कोई तुम्हें बाहर नहीं खींच रहा है, पर ये क्या होती है, एक स्यूडो फोर्स की तरह वर्क करती है और एक्ट करती है पिक्चर में। अगर आपकी फॉर एग्जांपल अगर तुम गोल गोल घूम रहे हो और एकदम से धागा टूट जाए या हाथ कोई छोड़ दे, तो आपने देखा होगा आपको लगता है बाहर की तरफ फोर्स लग रही थी और उसने तुम्हें बाहर फेंक दिया। तो ये वही centrifugal और स्यूडो फोर्स है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये बेसिक हो गया, अगर आपने फिजिक्स पढ़ी होगी तो ये चीज़ आपको पता होगी centrifugal फोर्स के बारे में। नाउ अगर हम बात करते हैं इलेक्ट्रिकल में, तो इसका सबसे पहली बात है सिंबल जरा देख लेते हैं। तो इसका जो सिंबल है वो होता है, ये दो सिंबल हम लोग यूज करते हैं, एक है नॉर्मली क्लोज। नॉर्मली क्लोज का मतलब होता है कि जो जनरली यानी कि जब मोटर रुकी हुई है, मशीन रुकी हुई है, शाफ्ट घूम नहीं रही है, उस समय ये नॉर्मली क्लोज रहेगा सर्किट, यानी कि नॉर्मली करंट फ्लो करेगी। दूसरा यही सेम centrifugal switch का इस्तेमाल हम नॉर्मली ओपन की तरह भी कर सकते हैं। नॉर्मली ओपन का मतलब जिस समय मोटर रोटेट नहीं कर रही, शाफ्ट रोटेट नहीं कर रही, उस समय सर्किट जनरली ओपन पोजीशन में रहेगा, यानी कि जब रोटेट करेगी तब क्लोज होगा, ठीक है। इसको अभी आगे हम लोग और डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलो यहाँ तक बेसिक समझ में आ गया होगा। अब इस डिटेल के अंदर मेरा नाम pranjal है और इस पूरे लेक्चर के अंदर काफी डिटेल में हम लोग जानेंगे centrifugal switch क्या होता है, उसकी वर्किंग क्या होती है, और ये सारी चीजें हम लोग सीखेंगे। क्लियर हो गया। तो नाउ सबसे पहले अगर हम डिजाइन की बात कर लें, अभी तक बेसिक समझ में आ गया होगा, डिजाइन देख लेते हैं। तो डिजाइन अगर देखते हैं तो देखो आ, सबसे पहले अगर हम ये कुछ इस तरीके के centrifugal switch होते हैं, यहाँ पे मैं कलर चेंज कर देता हूँ।
ओके, तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये दोनों क्या है, ये दोनों अलग-अलग एंगल से लिए गए पिक्चर हैं centrifugal switch के। यहाँ पे ये जो छेद देख रहे हो, इतना बड़ा सा जो होल है, यहाँ पे क्या होता है, ये होता है शाफ्ट में फिक्स होता है, यानी कि एक शाफ्ट होती है, जैसे कि देखो यहाँ पे ये तुम्हारा ये क्या है, ये मैंने एक्चुअल जो डायग्राम होता है वो बनाया हुआ है और ये क्रॉस सेक्शनल व्यू दिखाया हुआ है जिससे कि आप बिल्कुल क्लियर कर सको। तो देखो ये हो गई शाफ्ट, ये शाफ्ट क्या होगी, ये इस होल में गई होगी, यानी कि ऐसे करके एक शाफ्ट आई होगी यहाँ पे, ठीक है, और ये इस होल में जाके नीचे से निकली होगी। क्लियर हो रहा है, ये इस तरीके से ही फिट होता है, जैसे देखो यहाँ पे बनाया हुआ है। तो ये है तुम्हारा centrifugal switch, ये पूरा जो अरेंजमेंट देख रहे हो ये पूरा, ये है आपका centrifugal switch, यानी कि ये जो पिक्चर बनाई हुई है ये जस्ट यही पिक्चर है आपकी, ये क्लियर हो गया। तो ये जो बीच में जो गैप देख रहे हो, होल देख रहे हो, यहाँ पे शाफ्ट फिक्स होती है। ये जो स्प्रिंग देख रहे हो, ये वाले, ये जो दो स्प्रिंग है, ये मैंने यहाँ पे बना दिया है, स्प्रिंग हो गए, ठीक, समझ में आ रहा है। और ये जो तुम देख रहे हो ये पर्टिकुलर ये वाला सेगमेंट देख रहे हो ना, ये और ये वाला जो जॉज देख रहे हो ये, ठीक है, ये वाला जो ये देख रहे हो, ये चीज जो देख रहे हो ये और ये चीज, ये ये है आपका, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये जॉज है, जॉज क्या होता है, ये लीवर की तरह एक्ट करते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं इसके पूरे डायग्राम को, तभी आपकी वर्किंग समझ में आ पाएगी। तो ये जॉज होते हैं, इसके स्ट्रक्चर देखते हैं। ये आपके जॉज जो होते हैं वो लीवर की तरह वर्क करेंगे। ये स्प्रिंग हो गई, स्प्रिंग क्या होती है, कंप्रेस्ड स्प्रिंग होती है, मतलब बिल्कुल टाइट स्प्रिंग है, ठीक है। ये क्या है, ये आपका मूवेबल पार्ट है, यानी कि मूवेबल कॉन्टैक्ट है, देखो। और ये हो गई शाफ्ट हो गई, दिस का। अब देखो यहाँ पे देखो, अगर सर्किट की बात करें तो देखो यहाँ से पॉजिटिव टर्मिनल से सप्लाई आ रही है, ये टर्मिनल हो गया पॉजिटिव टर्मिनल की तरह जो बिहेव कर रहा है, ये नेगेटिव टर्मिनल है, यहाँ सप्लाई जा रही है। अब इनको कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है, इनको कनेक्ट करने का काम कर रहा है ये स्विच की तरह, ये मूवेबल पार्ट। ये जो मूवेबल पार्ट देख रहे हो ना, इसका काम क्या होगा, ये जब तक इन दोनों टर्मिनल के ऊपर रहेगा, टच करता रहेगा इन्हें, तो देखो सर्किट से यहाँ से करंट आएगा और ये करंट इसमें से फ्लो होके यहाँ से निकल जाएगा। क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है? तो करंट यहाँ से एंटर करेगा और इस मूवेबल पार्ट से टच होके यहाँ तक निकल जाएगा, ठीक है। ये हो गया सिंपली इसका centrifugal switch का वर्किंग। ये मैं बता रहा हूँ जनरली, अगर अभी दो टाइप के बताए थे तो ये है तुम्हारा नॉर्मली, बताओ कौन सा है, नॉर्मली close. क्लियर हो गया यहाँ पे, देखो ये नॉर्मली close है, समझ में आ रहा है। नॉर्मली close का मतलब जनरली, यानी कि जब मोटर नहीं घूम रही है, शाफ्ट रोटेट नहीं कर रहा है, तो उस समय ये सर्किट क्या होगा, close है, तो नॉर्मली close. क्लियर हो गया। तो देखो आई होप समझ में आ रहा होगा वर्किंग क्या है। वर्किंग बहुत ही सिंपल है। हमने क्या करना है, इस तरीके के सेटअप लेना। अभी मैं तुम्हें सब चीजों का रोल बताऊंगा। यहाँ पे ये स्प्रिंग है, स्प्रिंग का काम क्या है, स्प्रिंग का काम है कि ये जो जॉज हैं इन्हें अपनी पोजीशन पे बनाए रखना, ठीक है। और ये जॉज क्या है, इनका काम होता है लीवर का, इनका काम होता है कि ये तब तक अपनी पोजीशन पे रहेंगे जब तक स्प्रिंग टाइट रहेगी। और अगर एक बार स्प्रिंग को, यानी अगर मैंने इन जॉज को बाहर की तरफ खींचा ऐसे बाहर की तरफ, तो ये वाला जो इनका पोर्शन है लीवर की तरफ वर्क करेंगे। तो भाई आप यहाँ पे विजुलाइज कर सकते हो, अगर जैसी हम, जैसे फॉर एग्जांपल कोई ऐसी चीज़ है, ठीक है, और यहाँ पे कोई रखा हुआ है पत्थर, तो जैसे ही तुम इसे बाहर की तरफ खींचोगे तो ये अगर ऐसे होगा तो ये वाला पार्ट इसका ऊपर चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा तो पत्थर ऊपर आ जाएगा। तुमने ये सब चीज़ें बहुत देखी होंगी। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग पेंट का इस्तेमाल करते हैं, पेंट का डिब्बा मार्केट से खरीद के लाते हो तो ढक्कन खोलने के लिए क्या करते हो, एक स्क्रू ड्राइवर यहाँ लगाते हो, जैसे ही तुम इसको नीचे खींचते हो लीवर की तरह, तो ये क्या करता है, ढक्कन को ऊपर खींच देता है। बिल्कुल वैसे ही ये लीवर की तरह वर्क करेंगे, यानी कि जब मैं इन्हें इधर की तरफ ले जाऊंगा तो देखो ये वाला पोर्शन जो होगा, जब ये इसका जो अपर पार्ट है ये लेफ्ट साइड में मूव करेगा तो इसका जो लोअर पार्ट है ये ऊपर की तरफ मूव करेगा। सिमिलरली जब ये वाला जो राइट साइड का जो हमारे पास जॉज हैं, जब इनको तुम राइट साइड में मूव कराओगे तो इनका जो लोअर पार्ट है ये ऊपर की तरफ मूव करेगा। अब जब ये दोनों ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो ये जो तुम मूवेबल कॉन्टैक्ट देख रहे हो ये ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, और जैसे ही ऊपर शिफ्ट होगा सर्किट ओपन हो जाएगा। ठीक है, वर्किंग समझ में आ रही होगी, नहीं समझ में आ रही अभी दोबारा देखते हैं इसको डिटेल में, हमने आगे बताया हुआ है वहाँ पे। तो I hope समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से इसका स्ट्रक्चर डिजाइन करा गया। बहुत ही सिंपल है, दो लीवर इस्तेमाल करें, एक इस, यहाँ पे स्प्रिंग मैंने एक बनाई है, जस्ट एक शाफ्ट के लेफ्ट साइड में, एक शाफ्ट के राइट साइड में होगी, यहाँ पे दिख एक ही रही है। तो जैसे देख सकते हो यहाँ पे स्प्रिंग लगी हुई है इस तरीके से, ये जॉज हैं। स्प्रिंग का काम क्या है, स्प्रिंग का काम है बहुत ही टाइट रहना जब तक कि एक सर्टेन अमाउंट का फोर्स जनरेट नहीं हो जाता है। ठीक है, तो ये हमने स्प्रिंग जो यहाँ यूज करी वो कैलिब्रेटेड स्प्रिंग है। क्लियर हो गया ना। आगे चलते हैं, ऑपरेशनल समझते हैं हम क्या चाहते हैं, तुम्हारा ऑपरेशनल मैकेनिज्म क्या है। तो सबसे पहला केस, अगर फर्स्ट केस की बात करें तो जिस समय मशीन रुकी हुई है, तो अगर मशीन रुकी हुई है तो N speed RPM equal to zero हो गए। अगर आरपीएम जीरो है यानी कि हम कह सकते हैं स्टैंड स्टिल कंडीशन में आप हैं। अगर आप स्टैंड स्टिल कंडीशन में हैं तो centrifugal फोर्स जीरो होगा, क्योंकि centrifugal फोर्स तभी पिक्चर में आएगा जब बॉडी रोटेट करेगी। ठीक है, स्प्रिंग, स्प्रिंग इस समय बिल्कुल टाइट रहेगी। जब स्प्रिंग टाइट रहेगी तो सर्किट क्या रहेगा, क्लोज रहेगा, क्योंकि हम कौन सा ले रहे हैं, जनरली हम यहाँ पे ले रहे हैं normally, sorry normally close circuit, यानी कि जो जनरली क्लोज रहता है। क्लियर हो गया यहाँ पे, तो नॉर्मली क्लोज रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड स्टेज, अब क्या होगा, अब मोटर ने स्टार्ट कर दिया रोटेट करना। ठीक है, तो जीरो से तो ज्यादा स्पीड है लेकिन एन क्रिटिकल से कम है। एन क्रिटिकल क्या है भाई, इसको जरा समझ लो। एन क्रिटिकल क्या है, ये वो क्रिटिकल स्पीड है, क्रिटिकल स्पीड जो तुमने सेट कर रखी है, यानी कि वो स्पीड जिस पे centrifugal switch ऑपरेट करेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर इंडक्शन, सिंगल फेज इंडक्शन बात करें तो 70 टू 80% जब एनएस हो जाती है, 7 टू 80% ऑफ एनएस, याद है मैंने आपको पढ़ाया था, तो जब 70 टू 80% ऑफ एनएस हो जाएगी तब ऑपरेट करेगा centrifugal switch. तो ये वो क्या हो गई, क्रिटिकल स्पीड हो गई। This is what we called critical speed. तो 70 टू 80% अगर एनएस है तो ये हम कहेंगे ये क्रिटिकल स्पीड की तरह वर्क कर रही है। तो ये जो सेकंड कंडीशन ली है, यानी कि देखो जब तुम centrifugal switch कहीं पे भी यूज करोगे तो पहली कंडीशन हो गई कि मशीन चालू ही नहीं है, दूसरी स्टेज हो गई कि मशीन स्पीड गेन कर रही है पर अभी भी क्रिटिकल स्पीड से कम है। तो ऐसे केस में क्या होगा, centrifugal फोर्स बढ़ेगा तो जीरो से बढ़ जाएगा, क्योंकि कोई भी बॉडी जब घूम रही है तो उसके अंदर centrifugal फोर्स आ जाएगा, लेकिन अभी भी वो क्रिटिकल वैल्यू से कम है, यानी क्रिटिकल वैल्यू यानी कि वो centrifugal फोर्स जो हमें एन क्रिटिकल पे मिलेगा उससे कम है। ठीक है, इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं स्प्रिंग की, तो स्प्रिंग पहले बहुत टाइट थी, अब स्लाइटली स्ट्रेच हो गई है, यानी कि अब क्या है, स्ट्रेचिंग हो रही है। पहले क्या था, स्प्रिंग बिल्कुल स्ट्रेच नहीं थी और बहुत टाइट थी, लेकिन अब क्या हो रहा है, इसका हम लोग क्या कर रहे हैं, इसे स्ट्रेच कर रहे हैं, यानी कि स्प्रिंग को खींचा जा रहा है, और जब खींचोगे तो यानी कि वो लूज हो रही। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। सर्किट की बात कर लेते हैं, सर्किट तो सर्किट क्या है, अभी भी क्लोज है, क्योंकि सर्किट कब तक क्लोज रहेगा, जब तक इस स्प्रिंग जो है फुल स्ट्रेच नहीं हो जाती या जो मूवेबल पार्ट है वो ऊपर शिफ्ट नहीं हो जाता, तो अभी भी सर्किट क्लोज रहेगा, हम भी यही चाहते हैं।
देन फाइनली हम बात कर लेते हैं थर्ड केस की। ना अगर थर्ड केस की अगर मैं बात करता हूं तो ये वो केस होगा जिसमें तुम्हारी स्पीड जो है वो एन क्रिटिकल के पास पहुंच चुकी है या उसको पार कर गई है, यानी कि हमारी जो रोटर रोटेट हो रही है वो seventy to eighty percent N S को पार कर गई है। तो अगर हम एन क्रिटिकल जो भी हमारी, मतलब कुछ भी हो सकता है यार, तुम सेट कर सकते हो, तुम तीस पे भी कर सकते हो सेट, thirty percent of N S, ये आपके ऊपर है। तो जो भी तुमने क्रिटिकल स्पीड सेट की है, हमारी मशीन क्या है उसको पार कर गई है। अगर उसको पार कर गए हो तो ऐसे केस में centrifugal फोर्स जो होगी वो क्रिटिकल वैल्यू से ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि इसकी जो फोर्स की वैल्यू है वो जितनी होनी चाहिए क्रिटिकल फोर्स उससे ज़्यादा निकल चुकी है। जैसे ये कंडीशन होगी तो स्प्रिंग जो होगी वो फुल स्ट्रेच हो जाएगी, यानी पूरी खिंच जाएगी। और जब ये होगा तो जो हमारी शाफ्ट था यानी मूवेबल कंपोनेंट था जो यहाँ पे टच करा हुआ था सर्किट से, ऐसे करके याद होगा पीछे मैंने बताया था पॉजिटिव नेगेटिव करंट जो था वो ऐसे जा रहा था। तो जैसे ही ये पूरा स्ट्रेच होगा तो लीवर जब पूरे स्ट्रेच होंगे तो ये मूवेबल पार्ट ऊपर शिफ्ट कर जाएगा, और ऊपर शिफ्ट कर जाएगा तो हमारे टर्मिनल कुछ नीचे रह जाएंगे इस तरीके से। और जब टर्मिनल ये क्या हो गया, ओपन सर्किट हो गया। क्लियर हो गया यहाँ पे, तो सर्किट क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। क्लियर हो गया। आई होप थोड़ा थोड़ा फील आ रहा होगा किस तरीके से वर्किंग होगी, समझ में आ रहा होगा। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। ये जितना डिटेल में बता रहा हूँ इतना डिटेल आपको पूरे लेक्चर, पूरे नेट पे, यूट्यूब पे कहीं भी नहीं मिलेगा जितना डिटेल हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं। तो आई होप विजुलाइज कर पा रहे होगे। नाउ आगे चलते हैं। ना यहाँ पे मैंने आपको पूरी वर्किंग ध्यान से समझाई हुई है, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला जो अभी हमने पीछे देखा बस उसी को विजुलाइज करना है। तो सबसे पहला केस है जब स्पीड जीरो है, यानी कि जिस समय हमारी शाफ्ट जो है, ये शाफ्ट है, मैंने आपको बताया था दिस इज शाफ्ट, ये शाफ्ट रोटेट नहीं कर रही है। जब ये रोटेट नहीं कर रही तो स्प्रिंग देखो पूरी टाइट है और जो जॉज हैं वो एकदम बिल्कुल पास पास हैं, कोई भी स्ट्रेचिंग नहीं है। तो ऐसे केस में सर्किट कंप्लीट है। क्यों? क्योंकि मूवेबल पार्ट हमारा इन टर्मिनल्स पे रखा हुआ है। यहाँ पे देखो ये टर्मिनल्स हैं जिन पे मूवेबल पार्ट रखा हुआ है, तो करंट हमारा कुछ इस तरीके से जा रहा है और सर्किट close है तो यहाँ पे करंट निकल जा रहा है। क्लियर हो गया। नाउ अब जैसे ही मैं शाफ्ट को गोल गोल घुमाने की कोशिश करूंगा तो उस शाफ्ट के साथ क्या होगा, ये जो तुम्हारा पर्टिकुलर, अ, हम कह सकते हैं centrifugal switch है, ये भी घूमेगा। जब ये घूमेगा बहुत तेज तो ऐसे में क्या होगा, ये जो जॉज होंगे ये हवा में है तो इनके ऊपर एक फोर्स लगेगा। तो देखो centrifugal फोर्स लगना शुरू होगा इन जॉज के ऊपर, इधर की तरफ लेफ्ट इनको, यानी कि ये जो जब ये गोल गोल घूमेंगे आप विजुलाइज कर पा रहे होगे, जब ऐसे करके दो जॉज हवा में है और वो जब गोल गोल घूमेंगे तो उनको बाहर की तरफ एक फोर्स लगेगा ना। जैसे ये बिल्कुल ऐसे मान लो कि चलो कि तुम एक, अ, गोल झूले पे हो, तो जब तुम गोल गोल घूमोगे तो एक बाहर की तरफ फोर्स लगेगा, बिल्कुल वैसे ही centrifugal फोर्स इन जॉज को बाहर की तरफ खींचेगा। नाउ स्प्रिंग क्या कह रही है, स्प्रिंग कह रही है कि हम टाइटली पास में रहो, तो स्प्रिंग का जो फोर्स है वो इनवर्ड की तरफ है, वो खींच रहा है जॉज को अपनी तरफ, लेकिन इनके अगेंस्ट में कौन आ गया, centrifugal फोर्स। तो एक तरफ है centrifugal फोर्स और एक तरफ है स्प्रिंग का फोर्स, ठीक है, स्प्रिंग फोर्स, ठीक है। स्प्रिंग कह रही है कि अंदर रहो और ये centrifugal फोर्स कह रहा है बाहर की तरफ जाओ। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब होगा क्या, ये काफी तेज तेज गोल गोल घूमेगी, तो अभी स्पीड जो हमारी वो क्रिटिकल से कम है, इसीलिए क्या है अभी भी हमारा जो ये मूवेबल पार्ट है ये अपनी जगह रखा हुआ है टर्मिनल्स पे, तो करंट देखो अभी भी फ्लो कर रहा है, तो यानी कि सर्किट पहले में भी कंप्लीट था अभी भी कंप्लीट है। नाउ ये बड़ा इंटरेस्टिंग केस हो जाता है, यानी कि जैसी ही हमारी स्पीड क्रिटिकल को पार करेगी, ठीक है, for example 70 to 80% of NS हो गई जो हमने सेट करा था एनएस। ना ऐसे केस में क्या होगा, जो जब इतनी हाई स्पीड पे तुम इसे रोटेट करा दोगे तो ये जो तुम्हारे जॉज हैं इनके ऊपर लगने वाला centrifugal फोर्स ये ज्यादा हो जाएगा स्प्रिंग के रिस्टोरिंग फोर्स के मुकाबले, यानी कि जो स्प्रिंग अपने आप को रिस्टोर करने की कोशिश कर रही थी, ठीक है, टाइट करने की कोशिश कर रही थी, इनसे ज्यादा, यानी कि स्प्रिंग का जो इनवर्ट फोर्स था उसके मुकाबले आउटवर्ड फोर्स ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। जब ज्यादा स्ट्रांग होगा तो ये लीवर पीछे की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे, जैसे ही इनका मोशन इधर की तरफ होगा यानी कि इधर की तरफ शिफ्ट होंगे तो देख सकते हो इनका जो लोअर पार्ट है ये ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा, इसका भी ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा। अब जब लोअर पार्ट भाई ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा तो ये जो तुमने जो प्लेट रखी हुई थी तुमने इन टर्मिनल्स पे, देख सकते हो यहाँ पे टर्मिनल्स पे प्लेट रखी हुई थी, ये प्लेट कहाँ जाएगी, ये प्लेट ऊपर मूव कर जाएगी। देखो यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है, ये जो प्लेट होगी यानी कि जो, जो कह सकते हैं मूवेबल कॉन्टेक्ट था, ये क्या होगा, जॉज यानी कि लीवर की तरह जॉज वर्क करेंगे, और लीवर की तरह वर्क करने से क्या होगा, इस प्लेट को ये ऊपर उठा देंगे। I hope visualise हो रहा होगा। तो अब क्या होगा, जब ये पीछे की तरफ जाएंगे तो इनका लोअर पोर्शन इस, अ, मूवेबल कॉन्टैक्ट को ऊपर की तरफ अपलिफ्ट कर देगा, और जैसे ये ऊपर, ऊपर की तरफ जाएगा तो अब देख सकते हो टर्मिनल क्या होगा, ओपन सर्किट हो गया। देखो यहाँ पे यहाँ तक करंट आएगा, यहाँ पे रह जाएगा, लेकिन देखो कोई सर्किट close नहीं है। क्यों? क्योंकि जो सर्किट close करने वाला मूवेबल कॉन्टैक्ट था वो ऊपर जा चुका है, ठीक है, पहले यहाँ था वो ऊपर जा चुका है। तो अब देखो किसी भी तरीके का सर्किट हमारा close नहीं है, तो सर्किट यहाँ पे ओपन हो गया। तो this is what we, this is the working of centrifugal switches. समझ में आ रहा है कितनी सिंपल है, मतलब जिस भी इंजीनियर ने इसे डिजाइन करा था कितना सिंपल डिजाइन है, और इसीलिए इतना सिंपल है और इजीली एक्सेसिबल है, इसीलिए आज भी इसका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। तो I hope समझ में आ रही होगी, I hope यहाँ तक आप विजुलाइज कर पाए होगे किस तरीके से centrifugal वर्क करता है। अब कभी भी कोई मशीन देखना जिसमें centrifugal switch लगा हो और ये जो मैंने आज आपको वर्किंग समझाई है इसको देख के जरा विजुलाइज करना, तब आपको समझ में आएगा, आप एहसास कर पाओगे किस तरीके से वर्किंग हो रही होगी। क्लियर हो रहा है ना? यहाँ पे क्रिटिकल स्पीड अगेन बता दूं, ये आपके ऊपर है। क्रिटिकल स्पीड जो होती है ये कैसे, अच्छा ये कैसे डिजाइन करेंगे, तो क्रिटिकल स्पीड यानी कि अगर मैं चाहता हूं कि मेरा ये जो सिस्टम है ये 70 टू 80% ऑफ एनएस पे ऑपरेट हो, तो इसके लिए स्प्रिंग जो मैं यूज करूंगा वहां पे उसका डिजाइन और ये जो लीवर यूज कर रहा हूं इनके वेट, इनका जो वेट होगा वहां पे मैं खेल जाऊंगा, वहां पे हम लोग चेंज करेंगे। समझ में आ रहा है? तो अगर मैं चाहता हूं कोई ऐसा सिस्टम जिसके अंदर 30% से लेके 40% पे ही centrifugal switch ऑपरेट कर जाए, तो वहां पे मैं वीक स्प्रिंग ले लूंगा, एक हल्की स्प्रिंग और कम वेट के जॉज लूंगा। क्लियर हो गया? वहीं पे अगर मैं चाहता हूं कि 70 टू 80% पे ऑपरेट करे तो एक स्ट्रॉन्ग स्प्रिंग लूंगा। देखो जितनी दूर जाके तुम centrifugal switch को ऑपरेट करवाना चाहोगे, यानी कि उतनी ज्यादा centrifugal फोर्स डेवलप हो चुकी होगी, तो उतनी centrifugal फोर्स को अपोज करने के लिए उतनी स्ट्रॉन्ग स्प्रिंग लेनी पड़ेगी। तो स्प्रिंग जो भी तुम यहाँ पे यूज कर रहे हो, तो स्प्रिंग जो यूज कर रहे हैं हम लोग, स्प्रिंग की जो स्ट्रांगनेस होगी वो डिपेंड करेगी, वो डिसाइड करेगी कि एन क्रिटिकल कितना होगा, प्लस जॉज का वेट, जो तुम जॉज का वेट ले रहे हो। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? क्योंकि देखो जितना ज्यादा वेट होगा उतना ज्यादा centrifugal फोर्स हमें महसूस होगा, क्योंकि जो फोर्स है वो आपका एम आर ओमेगा स्क्वायर शायद होता है, मुझे एग्जैक्टली नहीं याद है, आप चेक कर सकते हो centrifugal फोर्स में। खैर मास एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो जितना ज्यादा मास होगा लीवर का उतना ज्यादा centrifugal फोर्स डेवलप होगा। तो इसीलिए हम लोग अगर, यानी कि अगर centrifugal switch मार्केट में खरीदने जाओगे तो जो वैरायटी ऑफ स्विच, स्विचेस होंगे वो किस पे डिपेंड कर जाएंगे, एक तो डिपेंड कर जाएंगे स्प्रिंग की क्वालिटी पे और दूसरा जॉज के वेट पे। ये दो चीजें होती हैं जो वेरिएबल होती हैं आपके centrifugal switch में। नाउ अब मैं जरा आपको सिंबल का मतलब बता देता हूँ, थोड़ा सा और डिटेल में सीखते हैं जो शुरुआत में सीखा था। अब आप इसको बहुत अच्छे से विजुलाइज कर पाओगे। नाउ मैंने लिखा है नॉर्मली close. नॉर्मली close का मतलब तो देखो यहाँ पे ये जो मैंने, अ, एक सिंबल बनाया हुआ है, इसमें जो अपवर्ड डायरेक्शन देख रहे हो, ये एरो दिखा रहा है direction of contact, direction of, uh, switch move, uh, switch motion, ठीक है। स्विच मोशन या कह लो या कॉन्टैक्ट की डायरेक्शन कह लो, यानी कि ये जो तुमने ये जो कॉन्टैक्ट रखा हुआ है ना, ये दिखा रहा है, यानी कि ये जो है ये कॉन्टैक्ट है और ये डायरेक्शन दिखा रहा है कि ये कॉन्टैक्ट केवल या तो इस पे टच करेगा या ऊपर जाएगा। क्लियर है? यानी स्विच जो है या तो ऐसे जाएगा या इस पे टच रहेगा, नीचे नहीं जा सकता। तो this is the direction of contact हो गया ना। यहाँ पे मोशन दिखा रहा है, यानी कि अगर जब हम मोशन करेंगे, नॉर्मली close है और जैसी तुम मोशन करोगे, यानी कि जैसी तुम क्रिटिकल स्पीड को पार करोगे n greater than n critical, तो ऐसे केस में क्या होगा, ये जो तुम्हारा जी यहाँ पे जो हमने सर्किट रख रखा है या क्या स्विच जो है ये क्या होगा, ऊपर की तरफ मूव करेगा, यानी डायरेक्शन ऑफ मोशन अपवर्ड होगी, और जैसी अपवर्ड होगी तो सर्किट क्या होगा, ओपन हो जाएगा। ना इसी तरीके से इस सिंबल को समझ लेते हैं, नॉर्मली ओपन, तो at n equal to zero circuit open है। देखो यहाँ पे देख सकते हो कि सर्किट, अब ये यहाँ पे जो मैंने सिंबल यूज करा है इसमें ये जो तुम स्विच देख रहे हो, ये जो एरो है ये क्या डायरेक्शन दिखा रहा है, ऊपर जाने की, यानी कि ये जो स्विच है या तो ये यहाँ रहेगा यानी कि ओपन पोजीशन पे, या फिर ये ऊपर मूव करेगा। तो ऊपर मूव कितना कर सकता है, ऊपर मूव यहाँ तक कर सकता है भाई, क्योंकि इसके आगे तो ये जाने की जगह ही नहीं है। तो या तो ये दो पोजीशन पॉसिबल है, ये पोजीशन वन है, ये पोजीशन टू है। तो वन पे रहेगा जब एन लेस देन जीरो है, जैसे ही तुम एन क्रिटिकल को पार करोगे तो ये जो तुम्हारा यहाँ पे जो हम देख रहे हैं ये ऊपर जाके से टच कर जाएगा। क्लियर हो गया यहाँ पे। यानी अगर मैं बात करूं नॉर्मली ओपन की, तो नॉर्मली ओपन का अगर मैं सर्किट बना लूं, अ, सिंबल कैसे होगा, तो बहुत ही सिंपल है। नॉर्मली ओपन में हमारे टर्मिनल्स ऊपर होंगे, क्लियर हो गया, और मूवेबल कॉन्टैक्ट जो होगा वो नीचे होगा। तो ये जॉज आ गए ऐसे करके, सॉरी ये जॉज आ जाएंगे हमारे, ठीक है, ये मूवेबल कॉन्टैक्ट हो गया और यहाँ पे स्प्रिंग लगी होगी, ठीक है। तो नॉर्मली देखो, नॉर्मली पॉजिटिव नेगेटिव, तो नॉर्मली देखो कोई भी सर्किट कंप्लीट नहीं है। अब जैसे ही ये गोल गोल मूव करेगा, N greater than N critical होगी, तो ऐसे में क्या होगा, ये जॉज के ऊपर centrifugal लगेगी तो ये बाहर की तरफ मूव करेंगे, ये बाहर मूव करेंगे तो इसका नीचे वाला पोर्शन ऊपर की तरफ धक्का लगाएगा इन मूवेबल पार्ट पे, और ये जो मूवेबल कॉन्टैक्ट है ये धक्का जब इस पे लगेगा तो इस पे जाके टच हो जाएगा। समझ में आ रहा है, विजुलाइज कर पा रहे हो। और जैसे ही इससे टच होगा तो देखो सर्किट क्या होगा, यहाँ पे जैसे ही इससे टच होगा, कलर चेंज करके बता देता हूँ, जैसे ही हम इसको टच करेंगे तो करंट यहाँ से आएगा और ये मूवेबल पार्ट में ऐसे करके जाएगा और मूवेबल पार्ट से होके यहाँ से निकल जाएगा। तो दिस इज नॉर्मली ओपन, ठीक है। तो अब आपके पास एक काम मैं देता हूं आपको एज अ होमवर्क, अगर आपको लेक्चर समझ में आया तो इसी तरीके का, जैसे मैंने अभी पीछे यहाँ पे आपके लिए ये सर्किट डिजाइन करा है ना, इसी तरीके का centrifugal switch डिजाइन करो नॉर्मली ओपन के लिए। क्लियर हो गया। और उसके बाद एक एक स्टेप को विजुलाइज करके देखो। देखो कोई भी चीज है, बुक से पढ़ लोगे, यूट्यूब देख लोगे, एग्जाम पास करने के लिए कोई भी काम मत करो, नॉलेज के लिए करो। तो यहाँ पे जब आप इसको विजुलाइज करोगे तब आप महसूस कर पाओगे, ठीक है, उसको आपको एहसास होगा कि किस तरीके से वर्किंग हो रही है एक centrifugal switch की, ठीक। तो ये चीज करके देखना एक बार होमवर्क में, तब आपको एकदम पिक्चर क्लियर हो जाएगी। नाउ फाइनली अगर एप्लीकेशन की बात कर लें, बहुत सारी एप्लीकेशन इसकी होती हैं, आपके आसपास हर जगह आपको ये मिल जाएगा, जहां पे भी कोई भी, देखो कंडीशन याद रखना, कभी भी अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो सर्किट का सर्किट है, हमारा जो इलेक्ट्रिकल सर्किट, अगर मैं अपने इलेक्ट्रिकल सर्किट को मूवमेंट से कनेक्ट करना चाहता हूं, ध्यान रखना, ध्यान से समझना, मूवमेंट से, कि मैं चाहता हूं कि कोई चीज मूव करे तो इलेक्ट्रिकल सर्किट में कुछ चेंज आ जाए। जब भी ऐसा कुछ चाहोगे, सर्किट कोई close हो जाए या सर्किट कोई ओपन हो जाए मूवमेंट के बेसिस पे, तो ये जब भी इस तरीके के सिस्टम की बात करोगे तो यहाँ पे हम लोग इस्तेमाल करेंगे centrifugal switch का। समझ में आ रही बात ये, I hope clear हो रहा होगा। तो देखो यहाँ पे जैसे सबसे पहला एग्जांपल बहुत ही कॉमन हमने पढ़ा, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर। हम चाहते हैं कि हमारा देखो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर मैंने पढ़ा रखा है कि उसके अंदर क्या होता है, मोटर सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होती है, तो मैं चाहता हूं कि मोटर मेरी सेल्फ स्टार्टिंग हो जाए, लेकिन एक कंडीशन होती है कि ऑक्सिलरी वाइंडिंग हम चाहते हैं कि केवल तभी तक रहे जब तक मोटर स्टार्ट नहीं हो रही, एक बार स्टार्ट होने के बाद वो डिस्कनेक्ट हो जाए। तो डिस्कनेक्ट करने के लिए उसे अपने सिस्टम से हम लोग क्या करते हैं, centrifugal switch का इस्तेमाल करते हैं। तो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर हो गई। ब्लोअर्स में इस्तेमाल होता है, यानी कि जो हमारे जो ब्लोअर्स होते हैं कूलर में लगे होते हैं, फैन में लगे, बहुत जगह एप्लीकेशन होता है, तो ब्लोअर में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्रेकिंग, ये अभी मैं जल्दी रिसेंटली पढ़ा रहा हूँ। प्लगिंग, जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैं बताऊंगा अपने लेक्चर्स के अंदर, अभी लेक्चर मैंने डाला नहीं है। प्लगिंग का जो लेक्चर है वहां पे क्या होता है, प्लगिंग में एक खास बात होती है कि जब हम लोग ब्रेक अप्लाई करते हैं प्लगिंग के अंदर अंतर्गत, तो ऐसे में क्या होता है कि चांसेस होते हैं कि मोटर ब्रेक लगने के बाद रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट होना शुरू होती है। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर तुम्हारा पहिया है वो क्लॉकवाइज चल रहा था, तो जब तुमने प्लगिंग करोगे, ब्रेक लगाओगे, तो ब्रेक लग के वो जीरो हो जाएगा, और अगर तुम प्लगिंग लगे रहने दोगे यानी ब्रेकिंग कंटिन्यूअसली करते रहोगे तो जो पहिया है वो अपोजिट डायरेक्शन में घूमने लगेगा। तो ऐसा ना हो, इसके लिए क्या होता है, इसके लिए जैसी स्पीड इसकी जीरो होती है, यानी जैसी पहिया रुकेगा, हम लोग क्या करते हैं, centrifugal switch का इस्तेमाल करते हैं, वो centrifugal switch सिस्टम को बाहर कर देता है। समझ में आ रही बात ये?
ओके, नाउ यहाँ जरा सोच के बताओ, अगर मैं ये चाहता हूं कि पहिया जब रुके तब centrifugal switch जो है सर्किट को ओपन कर दे, तो यहाँ पे भैया मैं कौन सा सर्किट यूज करूंगा, कौन सा किस टाइप का centrifugal switch use करूंगा, ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर आपको लेक्चर समझ में आएगा तो इसका आंसर दे पाओगे। क्वेश्चन दोबारा समझ लो, मैं चाहता हूं कोई पहिया घूम रहा है तब तक सर्किट कनेक्ट रहे और जैसी उसकी स्पीड जीरो हो जाए तो हमारा सर्किट जो है वो ओपन हो जाए। तो ये अगर ऐसा टास्क मैं आपको देता हूं तो यहाँ पे कौन सा centrifugal switch आप इस्तेमाल करेंगे, नॉर्मली ओपन वाला या नॉर्मली close वाला? इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताना, ठीक है। अगला एग्जांपल है वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन में ड्रायर होता है, तो ड्रायर में हम देखते हैं कि जब ड्रायर चलता है तो यहाँ पे भी हम लोग क्या करते हैं, centrifugal switch का इस्तेमाल करते हैं कि जब ड्रायर में कपड़े सूख जाएंगे, जब वो सिस्टम कंप्लीट हो जाता है तो सप्लाई को कट ऑफ कर देता है। इसी तरीके से एयरप्लेन के अंदर जब प्लेन रुका हुआ होता है तो हम चाहते हैं कि बहुत सारे हमारे इलेक्ट्रिकल सर्किट ऑफ हो जाएं और जब प्लेन चले केवल तभी वो सर्किट ऑन करें। तो ऐसे सिस्टम में क्या होता है, इसमें भी हम लोग बहुत सारी ऐसे सर्किटरी होती है जिसमें हम लोग centrifugal switch का इस्तेमाल करते हैं। और ये जो centrifugal switch होता है ये, ये किसी मूवेबल पार्ट से कनेक्ट होता है प्लेन के अंदर, जैसे कि तुम्हारा जो उसकी शाफ्ट हो गई, ब्लेड जो उसके अंदर जो मूवमेंट होता है, यानी कि आपने देखा होगा यहाँ पंखा लगा होता है जो रोटेट करता है गोल गोल, तो इस पंखे से कनेक्ट होता है। यहाँ पे हो सकता है पंखे की शाफ्ट से, पंखा नहीं पंखे की शाफ्ट से कनेक्ट हो, जो यहाँ पे यूज होते हैं इंजन, जेट इंजन में, ठीक है। तो इस तरीके का सिस्टम होता है। I hope आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। ये लेक्चर मैंने काफी ज्यादा रिसर्च करके बनाया है। कोई भी अगर डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। लेक्चर मजा आया तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपके ऊपर है। और इस तरीके की वीडियोस मैं लाता रहूंगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है कि अगर आप इस लेक्चर को देखेंगे, यहाँ पे मैंने सारी चीजें कवर करी हैं जो जरूरी हैं centrifugal switch को लेके, वर्किंग से लेके एप्लीकेशन तक, बेसिक से लेके एडवांस कॉन्सेप्ट तक, ठीक है। फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। कुछ नया सीखा तो भी बताएं, और जो क्वेश्चन दिया उसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।